हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लेकिन अभी तक फिरोटी की राकम लेने सामने नी आए है वो इसलिए क्योंके नज़र अखी जा रही हम पर गटा फैंबली पर सब पर परेचेंज इस बार हम सर्विलेंस पर सुजीत मैंने सुना कल के टावे फिरोटी नी नी आए पूलीस का कहना है कि शायद अलोग का अपरण एक साल पहले के किड्नैपिंग से कनेक्टेड है राकेश गट्टा के राकेश गट्टा के बरंगज के अपने दश्रेजी का बेटा है हाँ वही पुलीस का कहना है कि राकेश गट्टा का अपरण करता ही आलोग का अपरण करता हो सकता है बाए मम्मी मैं कॉलेज जा रही हूं बाए पापा अब बेटा सुना है अधान से जाना क्लास में पूर्ण सालेंट मेरा है अपर जी पापा राकेश गट्टा केस जयो का तेवे सुनील जी अगला फिरोती का कॉल कभी आया है नहीं लगबग एक साल बीच चुका है सुबाश क्या आप मुझे राकेश गट्टा केस की फाइल भिजवा सकते हैं तरह स्टडी करनी है यहां मेरे पास एक केस आया अलोग गट्टा को यहीं गुर्बत नगर में काफी सिमिलर लग रहा है गुर्बत नगर पर वो तो बरन गट्ट से ज्यादा दूर नहीं है यहां से राकेश गट्टा बिलॉंग करता था और नहीं अपने खा और उससे एक साल पहले 21 मई 2016 को राकेश गट्टा अपने कॉलेज होस्त है जो कि राजा नगर में वहां से बरन गट्ट के लिए निकलती है तेकिन वो भी कभी बरन गट्ट पहुंचाएं और राकेश गायब हो गया उसका फोन स्विच आफ हो गया जो फिर कभी अन हुआ ही नहीं और नाए कभी इसके लोकेशन का पता चला राकेश के केस में भी फिरोती का कॉल पहली रात को या आया था दर्शत गट्टा को उसी रात कॉल आया था पहले बता बोल कून रहो क्या पक रहा हो अब एक कुत्ते हैं हमने तेरे पिल्ल को अगभा किया पचतर लाग लेंगे वरना तेरे बेटे राकेश की राक का चूरन बना कर तेरे पास भेज़ देंगे डिब्बे में तेरे बात कराओ राकेश थी मैं उसके मुसे सुना चाता हूं कि वो किड्नेप हुई थी तो केस मेरे पास आया रोती पीकप के लिए पहला कॉल गिर्दा सर्कूर मार्केट और दूसरी नारांच उक सब्दी मंडी हां ये पहले दो लोकेशन से जाहिर है आपकी केस की तरह मेरे केस में भी किनापर्स में पैसे पिकनिक के और में पूरी फीलिंग थी कि हम खुद अंडर सर्वेलेंस ये फिरोती पिक अप करने के लिए तीसरी बार कॉल करके बत्ती बजार बुलाए गए गए फिर नहीं आए और अब तक किन डापिंग को दो हफते बीच चुके थे और हमारे केस के तरह इस केस में भी सिमका ट्रेस नहीं हो पाए सारे आइडी सफेक थे लेकिन सारे अडर्स सही थे सारे कॉल लोकेशन मुलतानगर रेल्वे स्टेशन के आसपास के थे थे हां हमने मुलतानगर स्टेशन के सारे CCTV भी फूटेज को बड़ी बारीकी से डब ट्रिपल बार स्कान किया पर कुछ आत नी लगा लेकिन हर कॉल के बग बैग्राउंड में टेन की आवास सुनाए देती थी तो हमने अंदाजा लगा है कि यह कॉलर इस्टेशन के आसपास से ही कहीं से हमें कॉल कर रहा है फैमिली की किसी से कोई दुश्मनी या कोई लड़की का एंगल अंगली अंगल्स बनते गए एक्जामीन हुए रिजेक्ट हुए राकेश की फैमिली इसका कॉलेज होस्टल सब कुछ कंसीडर हुआ हमने हर मुम्किन कोशिश की पर सामने वाला इतना खामोश हो गया था कि हम कर कर के भी क्या कर केस अब भी अंसॉल्ड है और राकेश की कोई अब तक ख़बर दे शरीयन नाराइन चौक जबजी मंडी और गिर्दा सरकल मार्केट दोनों कॉमान पॉइंट से रैंसा विकप के मुझे लगता है कि आलो की फिरोथी के लिए तीसरा कॉल बत्ती बासार के लिए होगा यह अलोग गटा एक मस्तिक और और शिरारती किसम का लड़का जो अपने मावा को तंग करता है सताता है थोड़ा बागी किसम का राकेश कटा कैसा है अपोजीट है सीधा साधा पड़ागू लड़का है से केंडिर इंजिरी कर रहा था अगर दोनों केस को हम साथ में रखे करती नहीं है कि गुमाई और 75,000,000,000 पैदा कर लिए अब एक कमीन है मेरे बास एक छड़ी जिसको गुमाते ही तिरे लड़का राक बन जाएगर राक फालतु बात मत करो तुभी फालतु बात ना कर मुझको बेकूप ना समझे पिछले हबते तुने बारंग रोट के पास वाली जमीन बेची एड़ करोन उर्पे मिले तुझे मैं सिर्फ आधा माग रहा हूं और इतनी कंजूसी करेगा तु बेटे की जान दाओं पर लगागा बेशरम अच्छा ठीक है दे दूगा मैं पैसे हजार के नोटों में पचास लाग दीस लाग पांसो के नोटों में औ किल आपका बेटा आपके पास होगा सही सलामत हम आपके साथ जाएंगे लैंड की सेल गट्टा कम्निटी कैश रिच पिछले कुछ सालों में ये लोग अपनी जमीन है नई इंडस्ट्री और हाईवे कंस्ट्रक्शन के लिए बेचते आएं और इसकी सारी जानकारी किद्ना प्रसकोती सेर हमारे केस में भी सीम ही सिट्वेशन फिरोती लेने ना वो लोग सामने आ रहे और ना ही आपके केस में सामने आए और नहीं राकेश कभी वापस आया सर उन्लों की चाल समझ में नहीं आ रहे हैं आखिर मोटिफ क्या है शाइद दोनों किड्ड़नेबिक्स मे के अगवा हुए बेटे एक लौते बेटे और दोनों पार्टियों के पास टैश की कुई कमी नहीं पर फिर भी दोनों के बेटे लटाए नहीं जा रहे हैं पुलिस वाले अभी गीत की तरह मन रहा रहे हैं घर पे नजा रखे वे साले के से हटने का नाम ही नहीं नहीं ले रहे है दर्शित गटा को हाजिर करें राकेश कभी लटा ही नहीं गया शायद कुई गेम खिला गया हूँ जी सर्व अपने सब से काबिल और भरसेमंद ख़ कुछ थाच हुई थी सबसे दबारा कोशनिक करें कुछ ना कुछ है जो मिस हुआ है कोई कड़ी है जो जूड़ी नहीं संदेशा पहुंच गया पहुंचेगा वे शक पहुंचेगा तो मुट पहुंचेगा वे लुट्वट्न मुटूजँ तो मुटूँ पहुंचेगा टो जवाट थाटस काुछ पहुंचेगा तो मुट देश ? मवoga तो अब ही यह रहे यह थोड़ी दिर बाद तुझे क्या लगता है जब करना ही है तो रूपने का क्या फाइदा सर्थ कोई गडबर वाली मोमेंट तो नजर नहीं आई बस वो परोस के रखुवीर और सुभिदार जी मिलने आये थे दोनों गाउं गुर्बत नगर और बरंगंच यहां के गट्टा समाज में फैल जाओ सली एक एक परिवार की छोटी से छोटी डीटेल भी चाहिए मुझे लेकिन याद रहे सली यह समाज बहुत छोटा ने काफी फैला हुगा तो काम आसान नहीं होगा मेडम आसान होता तो आप हमको थोड़ी बुलते कर लें हम पता लगा करके रहेंगे कि सुजीद गट्टा और दशरत गट्टा के परिवारों में कौन गेम खेल रहा है दूर का रिष्टेदार है दशरत गट्टा काफी दूर का लेकिन जब आपने बाद साबने नहीं इस्पेक्टर तब मुझे भी बात खंकी कि एक साल पहले दशरत जी का लड़का अगवा हुआ था और अपता वापस नहीं लगड़ा है मैं आपके आगे हाथ जो मुझे फिरवती दे देने दीजिये मुझे दशरत गट्टा जैसी हालत में नहीं पढ़ना है तो जी जी नहीं बढ़ेंगे याकीन मानी में और हम आपकी तकलीफ को समझते हैं आपका बेटा अगवा हुए आप और आपकी पत्नी सुमित्रा की जान अटकी वी हम समझते हैं और आप भी समझ लीटे के कि इन्नाय पर जो भी हैं ये वही हो सकते हैं जिन्नों ने कोई ख़बर है के मेरे बेटे राकेश की जी नहीं कि आपके लड़के ने आपसे कभी कॉंटेक्ट किया इस एक साल में विछले एक साल से हम जिन्दा लाशों की तरह यही इंतिजार कर रहे हैं कि कब हमारी फोन की घंटी बजे और कोई कहें कि इतने पैसे लेकर फलानी ज जान भी दे दे पस हमारा पनराकेश वापस आ जाए और आप हमी से पूछ रहे कि राकेश कहा है आप लोगों ने अपना काम तो किया नहीं हमारा फोन टैप किया उसके बाद इतना सब ड्रामा किया लेकिन फिर भी हमारे बेटे को वापस लेकर नहीं आपा है मैं आप आपका दर्थ सब जायज है पर हमारा भी यकीन किजे हम भी उतने ही हताश है तो यह सुराग निकला है कि यह दोनों के बीच अरे सुजीद गट्टा मेरी तरह गट्टा विरादरी का है रिष्टा यही हम दोनों के बीच और कोई रिष्टा नहीं पहले कुछ रहा होगा त रिष्टा और क्या दुश्मनी भी एक तरह का रिष्टा ही होतीया दृष्ट जी कोई पराणी यह पीडियों पराने दुश्मनी हुआ है BYLKλ नहीं हम तो बहुत कमबारी मिलें दुश्रत गट्टा जी से वो भी किसी किसी खास मौके पे सिर्फ नाम गट्टा है एक भ और प्रद्धन तो मोरा राकेश हम उम्र हमारी जनरेशन में मिला पूर अनबन कभी राकेश से पंगा हुआ ऐस के गाउंसे नहीं सर मैं और अलोग शादी से राकेश से कभी मिले हुँगे शादियों में या फिर किर्केट मैच का दो रहां लेकिन कभी ऐसा को जगड़ा गुड सर हम सभी गटा एक ही विरादरी के आसवास के गाहों के अब मेल जोल तो होता ही है ऐसे दुश्मनी कहां सर कि जो बच्चों का अगवा कर ले बच्चे तो अगवा हुए है ना और दोनों ही केसिस में किर्णैपर ये बात बाखुबी जानता है कि बच्चों के बापों ने हा अगरे जारा है तो बस पापा वो थोड़ी तरहने जा रहा हूं सोच रहा हूं चाहता तजी से मिला हूं समल की जाने बटा पता नहीं जी बहुत गड़ा रह ए एक हम ही नहीं है ना जिनोंने जमीन बेची है तरह हमारा यह लड़का क्यों अब एक बार तश्रत भाई साब से बात कीजिए रहा है किया उनकी राकेश से बात हुई थी जिब से आलो कह है तब से एक बार भी बात नहीं हुई उससे सुजिद भाई राकेश की आवाज सुनने को तरस घहम लोग हमारी भी वो लोग आलोक से बात ही नहीं करवा रहे है अच्छा दश्रत जी हमारे किसी भी रिष्टे में या आपकी साइड से कुई ऐसा है जिसके साथ कुछ अन्बन हुई हो और वो हमारे दोनों परिवारों को दर्द देना चाहता हो हम लोग भी दिन रात यही बात सोचते हैं कुछ समझने आता कि हमने किसी का क्या बिगाड़ा है एक बात क्या है मुझे लगता है इसमें पूर्वजों की दुश्मनी वाली कुई बात है तस तब के तभी फिरोती दे देने चाहिए थी आकेश कम से कम घर पे होता है मैं कहां मना कर रहा हूँ पैसे देना को भाई पर कुई लिने तो आये उसी दिन से पैसे निकाल के रेडी करके रखे हुए थे वहां सुझीद जी का भी यही हाल है कोई खेल खेल रहा हम लोगा के साथ खेल तो पुलीस के साथ और भी यह लेकिन अब तो कुछ नहीं हो रहा है अब तो पुलीस नहीं हो रहा है अब तो पुलीस नहीं हो रहा है अब तो पुलीस नहीं राकेश को ढूनना बंद कर दिया केस को कब का अनसुल्जा करार कर दिया अब तो कोई आये पैसे ले ले और हमारे बेटे को वापिस कर दे जिस भी हालत में हो तेशरत जी के राकेश को भले उन लोगों ने ना लोट आया हो समित्रा लिकिन आलोक को कुछ नहीं होगा यकीन करो मेरा वो वो लोट आयेगा दो गाउ के दो जवान गट्टा लड़के गाया होएं लोट आये नहीं हैं तुरा गाउ डरा हुआ है अपका कहना है कि कोई श्रापरापका मामला है अच्प कर दिंकर यह अंदर श्रद्धा वाली बाते ना करो अरे कोई क्रिमिनल गैंगे साला यह स्पेशल थीम ना खालो घाली के सालो की सुविधार जी अच्छा है आपके बेटा समी शहर में है तो अरे दसराप गट्टा जी कर लड़का कौन सा गाव में था अरे भाई तुम लोग यह निगड़ी बात ना किया करो हलो बेना कोई देर की वे तुरं सुजित गट्टा को फोन तमा दे अब पांच मुन दुबारा फोन करो हलो हलो चिपल फाइब सेवन एक ना ना इस नंबर से ग्यानी गट्टा के फोन पर फोन आये था सबी लोगों को कॉल कर चुका है उसका मतलब वो ही सब को जानता है सब नमबर ट्राक तो हो रहा है पर शाइद हर बार के तरह इस बार भी कॉलर आईडी फेग के लिख लेगे मास्टर माइंड कहीं इन चारों है तो पर एक नहीं हालो इस चुहे बिल्ली का खेल आज खतम करते हैं खेल मैं कहां खेल रहा हूं बै तो हर बार पचास लाख रुबे लेकर आता हूं जैसा तुमने कहा था उन पुलिस वालों को अपने साथ में लेकर आने के लिए मैंने कहा था तो दूद पीता अंगूठा जूसता बच्चा है कोई तो अपने लाखो करोनों की बिजनेस की डील के लिए हो संस बैटनर को साथ में लेकर जाता है साले हाट कंजूस ये भी एक बिजनेस दील है ना सिर्फ पचास लाख में तेरे बच्चे की जान कितना सबस्ता सौधा लेकिन ना तुझे तो बड़ा शौक है ना कंपनी खोलने का आलो कचार बड़े मज़ेदार इस बार मैं अकेला आउंगा कोई पुलिस वोलिस नहीं ह होगी बस तुम ये बताओ कहां और कब आना है अगर इस बार तुने कोई चालाकी की ना तो सच कह रहा हूं आज के बाद मेरा कॉल कभी नहीं आएगा और तेरा अलो हमेशा के लिए कोई और नहीं होगा सिर्फ मैं और तुम्हारे पचास लाक रुपे बताओ कब और कहां मैं तुम्हारे पैसों के साथ टाइम पे अकेला पहुंचाओंगा इस बार आप लोग मेरे साथ नहीं आएंगे मेरे साथ इस्पेक्टर साफ आप तो समझदार हैं जानते हैं राकेश कभी नहीं लोटा बहुत बढ़ा रिसक होगा आप भी गए तो ठीक नहीं आएंगे और आप अपनी और से कोई पैत्रा भी नहीं अपनाएंगे आज राथ हमें अपना बच्चा बापस चाहिए बस बहुत होग हमारा बेटा हमार ली सब कुछ है ओके सर कोई घर पर नजर रखते हैं वो नजर नहीं आया सर पांडे अपनी टीम लेकर मुलतांगड रेलवे स्टेशन पर फैल जाओ कोई भी गडबार मोमेंट देखे कुछ भी फोन पर सुनो उसके पास जाओ डेटेल निकलवाओ पांडे और उसकी टीम रेलवे स्टेशन पर तैना आथ है तर राकेश गट्टा केस में भी गिड़नेपर स्टेशन के पास सी कोडिनेट करा था सबसे कहो एकदम चुपचाप खामोशी से इसी को पताने चाहिए पर फुलीस वाले है सुझित गट वासुदे पार्क से पास हुआ है लेकिन कोई नजर तो ने आ रहा है पीछा करता हुआ या मुआइना करता हुआ तयार रहे ना सुझित अप्रोचे सर शुचित गटा गूपी चौरा से आगे निकल गया है मुझे बहुत डर लग रहा है चाचा जी का फोन टैब्ड है अगर ये लोग आज भी पैसे लें नहीं आए तो शुब शुब बोल रहा दर शुब शुब बोल आज हालोग ज़रूर खराएगा तेरे चाचा जी ने बादा किया ये मुझे आलोग ज़रूर आएगा ज़रूर आएगा जाजल थे लूएगा जब से दोगरे क梵ए लुजजश्गा सुजीत बेट कर रहा है लेकिन अब तक उसके असपस कोई आया नहीं है स्टेशन पर भी कुछ भी सस्पीशस नहीं मिला है जो बे कहीं होने पता तो नहीं चल गए कि हमने दूसरे लोगों को अंडर कबर में बेज़ा कैसे आखिर हमारी प्लैनिंग उन तक कैसे पहुँच रही है जीत को कॉल आ रहा है सब को अलट करो खासकर मुदानगर स्टेशन पर पूरे स्टेशन इसकैन करो अलो वैसे दो तू लाया है लेकिन तेरी नियतनाग कुट्टे के तुम की जाट पर लाया ना पुलिस वालों को पक्वास मत करो मैं किसी को अपने साथ नहीं लेकर आया हूं तो पीछे रद्दी के दुकान में और उस लायट के दुकान में जो तू पंदे हैं वो कौन है के जने दोनों पुलिस वाले हैं कैसे पता चलान और सब कॉलर भी रेलबे स्टेशन पर कहीं भी स्पोर्ट नहीं हो रहा है नहीं बर इ Äंदारी के चाथ,ट इसमें क्याओ कि दोलtown करते हैं तो पैसे दे बेटा ले कभ राम नम बोल और निकल यहां उर को दुको मैं वैं यहीं चूड़ के जा रहा हूं तुम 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 आ कर ले जाना है मैं यही चूड़ कर जा रहा हूं और जैसे कि हमने पैसे लिए वो कमीना इंस्पेक्टर में ठोग दे मैं मैं किसी के साथ नहीं हूँ अचा तो मुझे दूसरी जगा बता हूँ जल्दी से बता हूँ मैं इन लोगों को चक्मा देकर तुरंत वहां पहुंचता हूँ कमाल करते हो सुझीद घटा तुझे पैसे का इतना गुरूर ना कि तुझे लगता है कि इस सारी दुनिया ना तेरे दो ठके के लौंडे के जैसे बुद्धु है तुझे नहीं कि तेरा पॉंड टैब हो रहा है और तेरा पॉंड पुलिस टैब कर रही है और इस समय जो हम बाते करें वह सब सुन रहे है और तुम मुझ से बोल रहा है कि मैं तुझे खोपिया जएके बता हूं मिलने के लिए अब तो तुझे आलो कचार भी नहीं है तो एक काम कर एक अच्छा सा बड़ा सा फोटो फ्रेम बंगा देगा जिसको सामने हर रोज खड़े होकर खून के आंसुर होएगी स्मित्रा देगा अलो उन्होंने लोकेशन के रहा की कि हमसे पहले वो प्लैनिंग में हमसे दो कदम आगे है कैसे कहीं जासूस हमारी टीम में तो नहीं हमारी बंदों को वो लोग कैसे पहचान पा रहे हैं इस बार ना तो हम वहां पढ़ते नहीं पुरानी टीम वहां पढ़ती तो फिर सरी इंफ आच्छा ये बताओ, भारत का कौन सा प्रदेश रभर का सबसे अधिकुत पादन करता है ओप्शन्स तो दो कितनी बाद तुमसे सवाल पूछा जा चुक है? विटो के अब मुझसे बिन ओप्शन्स की भी जवाब पता होना चाहिए किरला गुट-गुट सिख्केम भारत में कब चुड़ा था? बाकी सवाल कल करे? कुछ काम आ गया है तुम जाओ किया हुआ? सालों ने मेसेज सुना ही नहीं पुलिस लेकर ही आए मैंने मेसेज पहुचा है था यार और मुझे बताया था कि मेसेज पहुच चुका है तो शाहद उनोंने हमारा मेसेज ठुकरा दिया हमारी बात नहीं सुनी आप लोगों ने धोका दिया है मुझे उन लोगों को पता जल गया कि पलिस वाले हैं आसपास तो जी जी तब तो मामला और भी सीरेस हो जाता है वो हमसे दो कदम आगे बात को समझने की कोशिश की वो पैसे ले लेंगे लेकिन लेकिन मुझे सही फिलिंग नहीं आ रही है क्या सही फिलिंग नहीं आ रही है हम सब को आपके बारे में सही फिलिंग नहीं आ रही है समझे आप आप अपने काम में हर बार फेल होते जा रहे है और हमारे लड़के की जिंदे की खत्रे मेडले जा रहे है समझ मनी आता आपको और आपको समझ में हो रहा है भुपेंदर जी, ये किडिने पर आप सब के बीच में सही कोई है या तो गुरबत नगर का है या बरंगंध का है वो हमारी नसनसे वाकिफ है हमारे हर मुंट पो जानता है, हर प्लेनी को जानता है वो और ये भी हो सकता है, कि किड्ने पर कोई गटा फेमिली का ही हो सुनिए सर, आप पूरी बिरादेरी को मदगसेटी इस मसले पर क्रिमिनल केस है एक 19 साल के लड़के को उठाया है उन लोगों ने और आप सब की मौझूदगी मामले को और उल्जा रही है अलोग को क्या हल किया होगा उन लोग ने सुजीत और सुवित्रा के हलो तो आप देखी रहे हैं न अब हमें इस मसले को अपने आप से हैंडल करने दीए बस बात बिल्कुल साफ है जी ये गिरोफ पैसों का प्यासा है बिना पैसे लिए ये अलोग को छोड़ने वाले नहीं है और हम पैसे देकर अलोग को लेकर याएंगे आप लुग जाते क्यों नहीं यहां से जाए इंस्पेक्टर नागर जाए यहां से आप भी जाए यहां से कि अपे अधिर कॉल किया तो वो मुव कर रहा था हाइवे पर और उसके तुरंद बाद ही उसने कहीं हाइवे पर ही अपना फोन स्विच अफ किया होगा और हमेशा की तरह कॉलर ने अपना सिंबे डिस्ट्टॉई कर दिया होगा अब अगर हम उस नमग की डिटेल निकालेंगे एक नाम मिलेगा एक एड्रेस मिलेगा नाम फर्जी होगा एड्रेस सही होगा तीन हाफतों से तीन हाफतों से खेल खिला जा रहा लेकिन एक बार भी एक बार भी किड्नैपर ने आलोग की बात घरवला से नहीं करवाए दुब क्या वज़ा ही हम नहीं जानते सब वज़ा जो कुछ भी हो पैसे तो उन्हें चाहिए पसर मुझे ऐसा लगता है कि कहीं वो इस केस के ठंडा होने का इंतजार तो नहीं कर रहे हैं फिर उसके बाद वो बसूल करते रहेंगे सुजीत गटा से जोती उस लॉजिक के हिसाफ से पैसे लेने के बाद राकेश गटा लोटाया जाना चाहिए तो पर एक साल गुजर चुका है ना तो फिर उतिका को दूसरा कॉल आया और ना ही राकेश गटा की कखाबर है सुजीत के घर के बार हमने वाच तो नहीं लगा रखा है पर वो रेडार में है और अब तक रेंसम डेलिवरी का कोई कॉल भी नहीं आया ऐसा किसी के भी फोन रिकॉर्ड से कुछ नहीं मिला नोसरा से गाउं के एक छोटे छोटे सस्पेक के पीछे भी हमने बंदे लगा र कि एक से टेड़ी अभी बाकी तीन फाम तयार होना बाकी है पैसा लेकर क्या करूँगा सादू मुझे मेरा बेटा चाहिए बेटा चाहिए मुझे इतनी खामोशी के उनकी तरस है राकेश के केस में भी पहले टीम हटी गई थे सार हम भी हट गए हैं किटनेपर्स के उपर कोई प्रेशर नहीं है उसके बावजोर ना तो फ्रोती मांगी जा रही है ना ही कोई खबर आ रही है राकेश के के केस को एक साल गुज़र चुका ह और अलो के केस को भी डेड़ में ना गुज़र ने को आया लेकिन अभी तक कोई भी मॉटी समझ में नहीं आ रहा और ना ही कोई क्रैक मिल रहा तो बे जो थी ऐसा हमारे साथ पहली बार हो रहा है बंसी गटा नामे साब उसका परंगंज के पुलिस थाने में कॉंस्टेबल है दर्शत गटा सुजित गटा दोनों रिष्टेदार हैं बिलकुल सर राकेश गटा की कि टनैपिंग के दोरान वो हर कदम पर दश्रत के साथ था लेकिने से सुजित गटा के आस-पास तो नहीं देखा वह एक बार आया था सुजित गटा से मिलने हैं अब साब यह भी पुलिस भाला है राकेश के केस में इसको सब मुव्मेंट पता हो सकती थी पर शायद वो कुश्चनी के रडार में आये नहों लेकिन आलोग वाले केस में इसको कैसे पता चलता होगा यह बहुत सिंस साब मेरे पास तो एक ही फोन है बैठा बन से साब मैं अपने सीनियर के सामने कैसे बैठ सकता हूं सीनियर के सामने बैठा होगे नहीं लेकर पीट पीछे खंजर घॉप होगे यह अब क्या कह रहे हैं साब पुलिस डिबार्टन मेरी फैमिली है दश्रत गटा और सजीद अजय कटा की चिछेरे भाई के सालिहाँ जी साब तो जी इता की पतनी सुमीत्रा का मौसा हमारे फूफा है आज साब जब अलोग गटा अगवा हुआ तुम इस परिवार से मिलने गए तुम कभी इस परिवार से मिलने गए तुमारी रिष्टेदारी में दो अलगला गाउं से एक साल के अंदर अंदर दो किर्णैपिंग हुए और दोन ही किर्णैपिंग में ऐसा लगता है कि किर्णैपिंग के वाक्त ना कुछ जगडा हुआ ना कुछ चीक पुकार कुछ भी नहीं तो जाहिर से बात है, किर्णैपर्स इन तोनों लड़कों को जानते होंगे और आपको लगता है कि वो मैं हूँ कि तुम हमें समझाओ कि हमें असा क्योंने लगना चाहिए साब मुझे खबर पड़ गई थी कि आपने खबरी भेजें मेरे गाउ में और गुरुबत नगर में कट्था गरादी के लोगों की जानकारी कट्था करने के लिए और जैसी बरान गंज के मेरे साब ने मुझे कहा कि स्पेशल टीम वाले कुछ पूछताच करना चाहते है तो मुझे डाउट हुआ कि आप लोग मुझे सस्पेक गिरेंगे बंसी अगर इस केस की शुरुआ से गिना होता ना तो शायद अभी तर ये दोनों केसे हमने क्लोस कर दिया होते कोई बात ने देर आए दिरुस्ता है तो बंसी अब जार सवालों के जवाब पटा फट दे रहा पैला तमने करनापर से क्या क्या इंफर्मेशन शेयर की और तुम्हें वो इंफर्मेशन कहां से आसिल की दूसरा तुमारा इस कांड में क्या और कितना हाथ है तीसरा राकेश कटा का क्या हुआ चाथा आलोग कटा इस रुट कहा है साब मैं अपनी वर्दी की कसम खाके कहता हूँ कि मैं इस कांड में शामिल नहीं हूँ हाँ मेरा दोनों परिवार उसे रिष्टे में होना और मेरा पुलिस वाला होना मुझे शक के दायरे के बीचों बीच खड़ा करता है लेकिन साब मैं सच कहा रहा हूँ मैं इसमें इन्वाल्ब नहीं हूँ तो फिर कौन बज़े कौन जो शक आपको है वो मुझे भी तार राकेश की केस है कि कोई है जो पुलिस वाले की तरह सूचता है सही कौनस्टिबल बंसी आलोग की गिटनापिंग के दिन ये ड्यूटी पर था सारे रैंसम कॉल्स के दुरान ये ड्यूटी पर था फोन रेकॉर्ज जिक तुम क्लीन है सर बोलना माँ पुलिस वाला अगर क्राइम में शामिल हुआ तो सारे फुटप्रेंट्स बड़ी बारिकी से साफ कर सकते नदर रखो क्लेंचिट नहीं दे सकते इस वक्त तो बिलकुल नहीं सर कॉंस्टिबल्स पांडे सिंग और खान इन सब के फोन रिकॉर्ज चेकिए जासूस अपनी टीम में से तो नहीं है सर गुर्बत नगर, बरंगंज, मुल्तानगर, रावलबाग, राजजानगर यहां की सबी लॉजेस, सबी सस्पीशे जगर और उन सबी जगर को दुबारा से स्केन के जहां से किड्नैपर्स की कॉल ट्रेस होगे थे जबके राकेश का केस पूरा मीडिया स्पाटलेट में था, उसकी तस्वीरें अख़बार में छपी थी आलोक की केस में उसके पोस्टर दिवारों पर चिपकाए गए किड्नैपर्स ने इन दोनों को इतने लंबे अर्से तक कैसे एकरद करके रखा होगा कि किसी ने कुछ देखा ने, कुछ सुना ने ऐसा होई ने सकता कि किड्नैपर्स इतने शातिर हो इतने शातिर जो हमें हमारी हर चाल पर चेकमेट दे रहा है और हम, हम एक भी राणी जीत पा रहे है बेचैनी की जगा अब कजीब सा ड़र लगने लगा था कि फिरोती के कॉल बंद क्यों हो गए डिलिवरी की जगा बताई क्यों नहीं जा रही थी जो खामोशी की चादर अलोग गटा के परिवार ने उड़ ली थी वही चादर पहले राकेश गटा के घरवालों में भी उड़ रखी थी हमें हमारे लेटेस्ट आरोपी कॉंस्टेबल बंसी गटा के खिलाबी कुछ नहीं मिल, लेकिन हम ने उसे राडार के बाहर नहीं होने दियुए हम नाकामयाऑी की दलदल में धनस्ते जा रही थी पर फिर भी हम हर मुम्मुPM सुराह के तिंके से लटकते जा रहे थी जो शायद इन किड्नाइपिंग कराज अल कर सकते क्या सीन है? शायद गेम बदल देया हूना कि सारा चरे नहें पतानि पुलीस वाले है यहान ही तो अब CHANCE लेंगे हो सकते हम लोग जाधा ही शब कर रहे हूं पुलीस वाले निकल गए हुआ से बार हम लग वह लग रहा हो की वह ही है तो अब क्या करें? CHANCE लेते हैं ठीक है ले लेते हैं CHANCE हालो, हालो कुछ और फोन कॉल्स, फिर उती की डिलिवरी खले और अलेग अलेग लोकेशन्स बिल्कुल, और फिर से अप्रेशन का अन्जाम नहीं दे पाद उन्होंने सुजीत को चार अलग-लग लोकेशन पे बुलाए और सभी भीड भाड़ वाली ताके हम उने स्पाट करके धर ना सके टेक्निकल सर्विलेंज भी सक्सेस्फुल नहीं रही किड्नैपर्स के सिम कार्ड्स की तरफ एक भी लीड नहीं थी नहीं थी एक भी लीड नहीं थी सारे फरजी आईडी से ख्रीदे गए थी अलग-लग जगांसे और अलोक की किड्नैपिंग को तकरीबन तो मेहने गुज़र चुके थी और हमारी फेलिर की करीब है फिर भी हाथ में नहीं आ रही है दसत गटा और सजीत गटा का कोई भी कॉमन दुश्वन नहीं सिर्फ एक कॉमन रिष्टेदार है बंसी फिलाल उसे साइड में रखते हैं दोनों में एक चीज़ और कॉमन दोनों के पास पैसा बहुत और वो पैसा देने के लिए तैयार भी है और किड्नैपर्स ने इंसे मोटी रखम मांगी जाहर सी बात इसका मतलब यह है किड्नैपर्स को पैसे किस सक्सरूर थे वो मोटा पैसा कहीं गवा चुके है और उनके पास लटाने के लिए पैसे है नह कहीं से कोई बड़ा लोन उठाया हो सरे कर्जदार इनके आसपास काऊ पर शायद डारेक्ट रिष्टे में ना हो शायद यह हमारे सस्पेक्ट में से ना हो कोई और ही हो जो अभी तक हमारे रेडार में नाया हो गुर्बत नगर और बेरंगाली काफी बड़े गाओं है लेकिन फिर भी अगर हम बारीकी से खोदना शुरू करें तो हो सकता है कोई ऐसा बंदा हमारे सामने आए जो कर्ज में डूबा हो और जिसका इन दोनों से कोई कनेक्शन हो और उससे हमारे केस में शायद कोई नए अंगल कोई हम अंधेरे में आँखें मून कर तीर चला रहे थे हम दोनों गाओं के हर एक आदमी की जानकारी निकालने लगे हम जो कर रहे थे वो पागलपन से कम नहीं था और इस बागलपन में से ही इस केस का तोड़ निकला इस पूरे एकसरसाइज से एक नई हकिका सामने आई कि अगर सुजीत ने पहले शाट में हमें सब कुछ बता दिया होता तो हम काफी कुछ काफी पहले कर पाते हैं यह रहा हुकम का इकका यह फिर से मेरा है हुआ है हुआ है और यह मेरा यार आलोक मैं बाहर जा रहा हुँआ है तो कुछ अच्छा सा वना के खिला नाज चलो ठीक है मैं बना के रखूम मत अब यह मत पूछना के क्या बनाओ अँगा अच्छ ठीक अब बाइब बाइब गेम तो यही खताब हो गया कि पर एक का अरवर केस में जी जाते हैं एक पर हो इसके लिए ना दिमाग चीव तुमारे पास नहीं है एक काम कर दो तुम एड़मिट कर लो कि तुम हार रही हो मुझस से अच्छा देखते हैं मेरे बेटे को गायब भुए पूरे दो महीने हो गए हैं और आप अब भी पुरानी दुष्मनी की रट नगाए बैठें साब मैं आपसे पहले भी कह चुका हूँ मैं आपसे फिर से कह रहा हूँ मैं कोई साहुकार नहीं हूँ जो लोगों को लोग मोन देता पिर हूँ मैं तो एक साधारन सा किसान हूँ आप साहुकर नहीं है, ठीक है, पर कभी किसी को कर्ज दिया हो जो लोटा ना पाया? जी नहीं सलजी, सुजित भाईया ने ऐसा कोई कर्ज बर्ज किसी को नहीं दिया सूद के तोर पर ना सही, ऐसे ही, मदद के तोर पर? जी नहीं, ये कॉंस्टेबल मंसी गट्टा, ये नस्दीक से ना सही, पर दूर से तो आपके रिष्टी में आता ही है ना? सब मुझ से एक बहुत बड़ी गल्ती हो गई कैसी गल्ती? जब मेरा बेटा अगवा हुआ और फिरौती के लिए पहला फोन आया, तो मैंने ए बात किसी को बताई ही, जो कि नहीं बतानी चाहिए थी किसको बताई थी? आप लोगों को, ये जानते हुए भी कि राकेश गटा के केस में अप लोग कुछ नहीं कर सके थे, फिर भी मैं आपके पास आया मदद के लिए और क्या मदद मिलिये मुझे? मजाग कर रहे हो क्या? सुर जी गटा किसी से उधार क्यो लेगा? गाउं के मालदार किसानों में से एक है? अरे वो तो कुछ साल पहले अभी बने ना? इससे पहले तो मालदार थे नहीं वो? देखो किसने किससे कितना करजा लिया है? इस बारे में जानकारी चाहिए, गाउं में एक ही इंसान है, वो है लक्षमन भईया ये कौन है? साहू का रहे हैं, सब को सूथ पे पैसे देते हैं लक्षमन भी ऐसे मिल सकता हूं क्या? क्या का मैं आपको? कर से ये था अज़ झाओ कर दो झाल किसने कितना का रहे हैं